हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का IYS प्लेटफॉर्म के यूट्यूब चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं अपनी करंट अफेयर की क्लास, जिसमें हम कवर करेंगे PIB न्यूज़ को, फेमस न्यूज़पेपर्स लाइक dainikjagran या हिंदू में जो न्यूज़ कवर करी गई हैं उन्हें कवर करेंगे। NewsonAir, आकाशवाणी में जो भी न्यूज़ चर्चा में है उन्हें हम कवर करेंगे। नेशनल और इंटरनेशनल डेज़ को कवर करेंगे। ऑर्गेनाइजेशंस जो भी इंपॉर्टेंट है उनको हम कवर करेंगे। चलिए अपनी पहली न्यूज़ देखते हैं। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ ने विश्व कैंसर दिवस को वैश्विक एकजुट पहल के रूप में घोषित किया है। इसकी स्थापना 4 फरवरी 2000 को, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट है, 4 फरवरी 2000 को पेरिस में विश्व कैंसर सम्मेलन के दौरान हुई थी। और दो हज़ार बीस, दो हज़ार बाईस चौबीस की विषय वस्तु क्लोज द केयर गैप है। थीम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती हैं इस टाइम पे ट्रेंड्स में, तो याद रखिए आप कि 2022-24 की विषय वस्तु जो है कैंसर दिवस की, वो क्लोज द केयर गैप है। और इस दिन जब 4 फरवरी 2000 को जो ये मनाया जाता है, उस दिन यूनेस्को के तत्कालीन जनरल डायरेक्टर कोइचिरो मात्सुरा और फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति जैक्स सिरोक ने कैंसर के खिलाफ पेरिस के चार्टर पर हस्ताक्षर किए थे। इसीलिए ये 4 फरवरी के दिन मनाया जाता है। पहली बार 2000 में मनाया गया था और हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि इसकी थीम क्या है, क्लोज द केयर गैप। ये याद रखने वाली, याद रखने वाली चीज़ है, close the care gap theme है और ये 4 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानव भ्रातृत्व दिवस, ये भी 4 फरवरी को मनाया जाता है। और इस इम्पॉर्टेंट ये है कि पहला कार्यक्रम 2021 में ही मनाया गया है, ये लास्ट ईयर से ही मनाना शुरू हुआ है। इसे मनाने की जो सिफारिश है वो संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में की थी कि 4 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मानव भ्रातृत्व दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए। यह दिन संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में पोप फ्रांसिस और अल अजहर अहमद अल तैयब के महामहिम ग्रैंड इमाम द्वारा मानव भ्रातृत्व पर दस्तावेज पर ऐतिहासिक हस्ताक्षर को चिन्हित करता है। सभी में विश्व बंधुता बढ़ाने के लिए, जैसा कि हमारे संविधान में भी लिखा है कि विश्व बंधुत्व की भावना बढ़ानी चाहिए हमें, उसके लिए हम तत्पर रहेंगे। तो उसी से जोड़ के, या आप कह सकते हो उसी से जोड़कर, या उसी तरह के से विश्व स्तर पर यह मनाया जाता है, हमारे संविधान में पहले से ही मौजूद है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं।
इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उत्तर प्रदेश एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में उत्तर प्रदेश की झांकी का चयन हुआ है। अगर आपने परेड की झांकियाँ देखी हों तो आपको याद होगा कि उत्तर प्रदेश ने अपनी झांकी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर जी को प्रदर्शित किया था और बहुत ही धार्मिक धुन बजाई थी, जिस कारण इसकी लोकप्रियता को देखते हुए, इसे धार्मिक महत्व को देखते हुए काशीनाथ, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के धार्मिक महत्व को देखते हुए इसे सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चयनित किया गया है। भारतीय नौसेना के मार्चिंग दल को सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल के रूप में चुना गया है। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसमें। दूसरे स्थान पर कर्नाटक और तीसरे स्थान पर मेघालय की झांकी रही है। लोकप्रिय पसंद, इस बार क्या हुआ था कि जो भी टेबुलेक्स राजपथ पर प्रदर्शित हुई थी, झांकी को टेबुलेक्स बोलते हैं, तो जितनी भी टेबुलेक्स प्रदर्शित हुई थी राजपथ पर, उनको आप वोटिंग के माध्यम से भी चुन सकते थे कि कौन सी हमें सबसे ज़्यादा पसंद है। तो लोकप्रिय जो श्रेणी एक नई बनी थी उसमें महाराष्ट्र की झांकी को सबसे चुना गया था। महाराष्ट्र की झांकी अगर आपने देखी हो तो उसमें जो वहाँ के वन्य जीव अभ्यारण्य हैं या वहाँ के पशु वगैरह हैं, पशु जीव जंतु जैव विविधता जितनी भी है उसको प्रदर्शित किया गया था, उसे लोकप्रिय श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ चुना गया है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। वैसे ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए, आने वाले एग्ज़ाम के लिए, सभी एग्ज़ामों के लिए। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। स्पेस एक्स ने, जो मैंने कल की न्यूज़ में भी कवर किया था, स्पेस एक्स ने उनचास स्टारलिंक उपग्रहों को ऑर्बिट में लॉन्च कर दिया है। स्पेस एक्स एक प्राइवेट संस्था है यूएस में, प्राइवेट कॉरपोरेशन या निगम कंपनी बोल सकते हैं आप। उसका उद्देश्य ये है कि वो एक ग्रिड बनाना चाहता है। अगर जैसे हमारा अर्थ है तो इस पर एक ग्रिड बनाना चाहता है, इतने सारे अपनी सैटेलाइट भेजना चाहता है कि एक ग्रिड बन जाए पूरी जाल। लेकिन इससे प्रॉब्लम ये है कि और जो सैटेलाइट हैं और कंट्रीज़ जो भी सैटेलाइट भेजती हैं तो वो उन्हें डिमॉन्स्ट्रेट कर सकता है और जिससे टकराव हो सकता है। रिसेंटली क्या हुआ था कि नासा की जो स्पेस एजेंसी है उससे टकराने वाला था इनका एक सैटेलाइट जो बेस्ड हो चुका था, जिस वजह से यूएन में चीन ने आवाज़ उठाई थी कि इस तरीके से इसके कुछ अंतरिक्ष में भी कुछ नियम बनाए जाने चाहिए कि कितनी सैटेलाइट एक देश या एक निगम छोड़ सकता है, या फिर अगर वो बेस्ड हो जाती हैं तो उनको सेग्रीगेट करने का या उसको कलेक्ट करने का जिम्मेदारी भी उसी कंपनी की होनी चाहिए, उसी देश की होनी चाहिए, ताकि और देशों की जो सैटेलाइट है उन्हें कोई नुकसान ना पहुँचे। इस पर अभी कोई एक्शन नहीं लिया गया है। फाल्कन के बारे में बात कर लेते हैं। फाल्कन नाइन रॉकेट से नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से, इंपॉर्टेंट उतना नहीं है लेकिन आप याद रख सकते हो, कैनेडी स्पेस सेंटर से उनचास नए स्टारलिंक उपग्रहों को ऑर्बिट में लॉन्च किया गया है।
और 2022 का तीसरा स्टारलिंक लॉन्च था ये। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि वैज्ञानिकों ने नीदरलैंड में नए एचआईवी स्ट्रेन की पहचान की है। ये ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों की खोज है कि ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने नीदरलैंड में मौजूद एचआईवी के अत्यधिक विषाणुजनित स्ट्रेन की खोज की है। ये बीबी वाइब्रेंट इसे बोला गया है। उन्होंने अपनी साइंस पत्रिका में यह शोध प्रकाशित किया है और बताया है कि आधुनिक उपचारों की प्रभावशीलता के कारण यह खतरनाक नहीं है, बट अगर देखा जाए तो रक्त में वायरल स्तर 3.5 से 5.5 गुना है, जो हमारे पुराने वेरिएंट हैं उनके मुकाबले। आपको ये याद रखना है कि एक एचआईवी स्ट्रेन की खोज हुई है नीदरलैंड में, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने की है और साइंस पत्रिका में प्रकाशित हुई है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। एनडीएमसी क्या है? उत्तरी दिल्ली नगर निगम। तो उत्तरी दिल्ली नगर निगम ने पेटीएम के साथ मिलकर नगर पालिकाओं सेवाओं को ऑनलाइन बढ़ावा देने के लिए एक सहयोग समझौता किया है। इससे में क्या होगा, नागरिक सेवाओं का लाभ उठाने के लिए नागरिकों को भुगतान के डिजिटल मोड को बढ़ावा देने के लिए ये समझौता किया गया है। सहयोग परेशानी मुक्त डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देगा और नागरिकों के बीच डिजिटल सुविधा को बढ़ाएगा। जैसे कि हमारी भारत सरकार के भी प्रयास हैं कि देश डिजिटल बने और लोगों को सभी सुविधाएँ डिजिटल रूप से मिले। दिल्ली के प्रधान, दिल्ली के मुख्यमंत्री जी की भी यही यही घोषणा है कि उन्होंने एक प्रशासन आपके द्वार योजना शुरू करी थी, जिसमें घर पर ही बहुत सारे हमारे कार्ड बनाए जाते थे, जिसमें जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, इस टाइप की सुविधाएँ दी जाती थी घर पे ही, या रा, राशन भी घर पे दिया जाता था। उसे रोक दिया गया था सुप्रीम कोर्ट द्वारा। हालांकि तो उसी दिशा में एक और कदम उठाया गया उत्तरी दिल्ली नगर निगम और पेटीएम ने मिलकर। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। आईआईटी हैदराबाद अपने परिसर में सुजुकी इनोवेशन सेंटर की स्थापना करेगा। आईआईटी हैदराबाद ने डिसीजन लिया है। और इससे पहले आपको पता होगा शायद आईआईएम अहमदाबाद जो है, आईआईएम अहमदाबाद ने क्या डिसीजन लिया है कि वो अपने परिसर में E S G E S G मतलब इन्वायरमेंट सोशल गवर्नेंस, पर्यावरण सामाजिक शासन को महत्व देगा। मतलब इसमें क्या होता है कि इन्वायरमेंट को भी ध्यान में रखा जाता है, समाज को भी ध्यान में रखा जाता है। अपने जो कार्यक्रम होंगे उसमें इन्वायरमेंट तीन पिलर को ध्यान में रखा जाता है, इन्वायरमेंट, समाज और गवर्नेंस, तीनों को ध्यान में रखा जाता है। वो आईआईटी अहमदाबाद ने और आईआईटी हैदराबाद ने सुजुकी इनोवेशन सेंटर की स्थापना करी है। भारत और जापान के बीच मानव संसाधनों के आदान प्रदान को भी समर्थन देगा ये ये जो परिसर में सुजुकी इनोवेशन सेंटर की स्थापित किया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। कर्नाटका बैंक जो है उसे भारतीय उद्योग परिसंघ ने सम्मानित किया है डीएक्स 2021 डिजिटल परिवर्तन पुरस्कार से।
नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। पश्चिम बंगाल ने ओपन एयर क्लासरूम पर शिक्षालय की शुरुआत करी है। इसका महत्व ये है कि ये प्राइमरी छात्रों को ओपन एयर की सुविधा प्रदान करेगा, ओपन एयर कक्षा की सुविधा प्रदान करेगा। एक से पाँच क्लास की जो प्राइमरी कक्षाएं होती हैं उनके लिए सुविधा प्रदान की जाएगी। पैरा शिक्षक और प्राइमरी विद्यालय के शिक्षक ये सुविधा उपलब्ध कराएंगे एक से पाँच तक की कक्षा। और विद्यालय के छात्रों को माध्यान्ह भोजन भी उपलब्ध कराया जाएगा। ये एक प्रोत्साहन के रूप में दिया जाता है माध्यान्ह भोजन, ताकि बच्चे प्रोत्साहित हो सकें और क्लास में आ सकें कक्षा में। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इसमें आपको यही याद रखना है कि पर्याय शिक्षालय मिशन किसके द्वारा शुरू किया गया है? पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। जेएनयू के कुलपति जो थे एम जगदीश कुमार जी, ये यूजीसी के अध्यक्ष बन चुके हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी को बोला जाता है और उन्हें दूसरी बार यह प्रभार दिया गया है। इससे पहले चौदह जनवरी से सात February 2017 तक यूजीसी के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने कार्य कर चुके हैं। और डीपी सिंह जी जो है प्रोफेसर, उन्होंने 2018 में जब ये रिटायर हो गए थे 2017 में, तो उन्होंने कार्यभार संभाला था और 2021 सात दिसंबर को ये पद खाली हो गया था और अब जगदीश कुमार जी से पद को संभाल लेंगे, जेएनयू के कुलपति हैं। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। बांग्लादेश चौबीस प्रतिष्ठित व्यक्तियों को एकुशे पदक 2022 से सम्मानित करेगा। बांग्लादेश सरकार ने देश के दूसरे, ये उनका देश का दूसरा सर्वश्रेष्ठ सर्वोच्च नागरिक सम्मान है एकुशे पदक पुरस्कार के लिए 24 प्रतिष्ठित हस्तियों के नामों को घोषणा की है। इसमें आप नाम देख सकते हैं, एम ए मुद्दीन और मिर्जा तोफज्जल हुसैन मुलुक मुकुल दोनों को मरणोपरांत भाषा आंदोलन के क्षेत्र में नामांकित किया गया है। स्वतंत्रता सेनानी प्राचार्य मोहम्मद मोतीउर रहमान को मुक्ति संग्राम सेनानियों की श्रेणी में नामित किया गया है एकुशे पदक 2022 के लिए। 24 प्रतिष्ठित व्यक्तियों को ये बांग्लादेश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। रेलवे परियोजना के लिए तमिलनाडु को सात हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए का बजट आवंटन हुआ है और केरल के लिए चार सौ उनतालीस किलोमीटर के लिए नौ हज़ार चार सौ नवासी करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। केंद्रीय बजट बाईस तेईस में तमिलनाडु में विभिन्न रेलवे परियोजनाओं को शुरू करने के लिए ये बजट दिया गया है। दक्षिण रेलवे को एक हज़ार चौंसठ करोड़ रुपए की अतिरिक्त वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए सात हज़ार एक सौ तेईस, एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जो अतिरिक्त बजटीय संसाधन है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। भारत में जन्म, भारत की है, भारत में जन्मी थी निधि जॉगडायलान, ये थॉमस पुरस्कार की सूची में शामिल हो गई हैं। थॉमस पुरस्कार काफ़ी फेमस पुरस्कार है।
ये इनकी आठ उपन्यास, दो कविता संग्रह और दो लघु कहानी संग्रहों की सूची में को इसमें शामिल किया गया था, जिसके लिए इनका नामांकन हुआ है। इस प्रतिष्ठित अवार्ड की राशि बीस हज़ार पाउंड की राशि है और इनका कविता संग्रह जो आठ उपन्यास, दो कविता संग्रह और दो लघु कहानियों का संग्रह, उसे Auguries of the minor god नाम से इन्होंने प्रकाशित किया था, जिसके लिए इन्हें नामांकित किया गया है थॉमस पुरस्कार के लिए। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। छत्तीसगढ़ में खेत मजदूरों के लिए राहुल गांधी ने शुरू करी है कल्याणकारी योजना, जिसका नाम है राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना। और एक और योजना भी शुरू की गई है, राजीव युवा मितान क्लब। उन्होंने छत्तीसगढ़ सशस्त्र बल की चौथी बटालियन में बनने वाले स्मारक की आधारशिला भी रखी है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। दस फरवरी 2022 से प्रारंभ होगा रणजी ट्रॉफी का पहला चरण। रणजी ट्रॉफी आपको पता ही है, क्रिकेट के क्षेत्र में होती है। तो इसका पहला चरण जो है वो दस फरवरी से पंद्रह मार्च तक चलेगा 2022। दूसरा चरण इसका तीन तीस मई से छब्बीस जून तक चलेगा। इस इंपॉर्टेंट बात यह है क्योंकि कोविड को देखते हुए सबसे छोटे प्रथम श्रेणी सीजन में से एक होगा यह सीजन, जिसमें अधिकांश टीमें केवल तीन मैच खेलेंगी। प्रत्येक चार टीमों को आठ विशेष समूह में विभाजित किया गया है, जबकि शेष छह प्लेट डिवीजन बनाते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। भारत की पहली सीजन शैली की पुस्तक द क्लास ऑफ 2006 का विमोचन किया गया है। ये आकाश कंसल द्वारा किया गया है। और अगर आप देखें, यहाँ पे गौर करें तो इस पूरी पुस्तक का नाम द क्लास ऑफ 2006 sneak peek into the misadventure of the great Indian engineering life है। पहली पुस्तक है इस तरह की सीजन शैली की, इंपॉर्टेंट है। इसके 18 अलग अलग एपिसोड में ये प्रकाशित की जाएगी। एक लर्निंग बॉक्स है प्रत्येक में और वास्तविक समय के जीवन के अनुभवों और कॉलेज जीवन के चरणों को कवर करता है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट यही है कि आकाश कंसल द्वारा, मैनेजमेंट प्रोफेशनल है आकाश कंसल, उनके द्वारा लिखी गई है, प्रकाशित की गई है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। पीएम मोदी अनवील करेंगे स्टैचू ऑफ इक्वलिटी को, ये कल करेंगे पाँच फरवरी को। और ये रामानुजाचार्य जी का एक स्टैचू बन रहा है जिसे स्टैचू ऑफ इक्वलिटी बोला जाएगा। इसकी हाइट चौवन फीट है और ये जिस स्टैंड पर ये फिट किया जाएगा उस स्टैंड को भद्रवेदी बोला जाएगा। ये भी इम्पोर्टेंट है। इसके बारे में कुछ और देखते हैं। प्राइम मिनिस्टर विजिट जो करेंगे उसके बारे में देखते हैं कि ये I C R I S A T में विजिट क्लाइमेट चेंज रिसर्च है, फैसिलिटी है, वहाँ पे विजिट करेंगे, उसको अटेंड करेंगे।
और ये डेवलपमेंट कंसर्न है एक एशिया और सब सहारा अफ्रीका की। एग्रीकल्चर रिसर्च को प्रमोट करता है ये अफ्रीका रीजन में, सहारा सहारा अफ्रीका रीजन में और एशिया में। रामानुजाचार्य के जो स्टैचू है उनके बारे, उसके बारे में देखते हैं कि ये पांच धातुओं से बनाया जाएगा, combination of five metals, gold, silver, copper, brass and zinc. और ये सबसे टॉलेस्ट मेटलिक स्टैचू होगा इंडिया का, फिफ्टी फोर फीट हाई होगा और एक भद्रा बेदी के ऊपर ये एस्टेब्लिश किया जाएगा। ये श्री रामानुजाचार्य जो भक्ति संत थे उनकी स्टैचू बनी है। और the inauguration of the statue is the part of ongoing twelve day celebration. बारह दिन का एक सेलिब्रेशन होता है एक हज़ार बर्थ सेंचुरी बर्थ एनिवर्सरी पर ये स्टैचू इनाग्रेट किया जा रहा है। धन्यवाद।